हमारे ज़्यादातर किसान साथी गेहूँ बुआई के समय DAP का ही इस्तेमाल करते हैं। तो आज की वीडियो में बताएँगे DAP की आप क्षमता कैसे बढ़ा सकते हैं कौन कौन से यहाँ पर और माइक्रोन्यूट्रिएंट्स तत्व डालेंगे जिससे DAP की क्षमता बढ़ जाएगी। तो पूरी जानकारी इस वीडियो के माध्यम से आपको मिलने वाली है। किसान भाइयों, यहाँ पर जो किसान भाई DAP का इस्तेमाल करते हैं, बहुत क्षेत्रों में किसान भाई एनपीके खाद का भी इस्तेमाल करते हैं, एसएसपी खाद का इस्तेमाल करते हैं। लेकिन जो भी किसान भाई DAP खाद का इस्तेमाल करते हैं, चाहे वो गन्ना की फसल हो, चाहे वो गेहूँ की फसल हो, चाहे वो अन्य की कोई भी फसल हो, लेकिन ज़्यादातर किसान भाई गेहूँ हुआ, गन्ना हुआ या कोई अन्य फसल हुई, उसमें DAP का ही इस्तेमाल करते हैं। तो DAP की क्षमता को बढ़ाने के लिए कौन-कौन से उर्वरक यहाँ पर खाद डाल सकते हैं, सबसे पहले बात करेंगे DAP में किसान भाइयों सबसे ज़्यादा फास्फोरस पाया जाता है और फास्फोरस हमारी फसल के लिए सबसे ज़्यादा आवश्यक होता है। फास्फोरस से ही हमारी जड़ों का विकास अच्छे से होता है, तना का जो कठोरपन है, जो मजबूतपन है, वो भी फास्फोरस की वजह से ही होता है। तो किसान भाइयों, यहाँ पर हमारी जो गेहूं की फसल होती है उसको सबसे ज़्यादा जड़ों का विकास अच्छे प्रकार से होगा, तभी वहाँ पर खेत में जो गेहूं की फसल लगी हुई है उसमें ट्रेलिंग ज़्यादा होगी, यानी कि कल्लों का विकास ज़्यादा होगा। तो इसके लिए आपको यहाँ पर DAP अगर आप डाल रहे हैं तो उसकी मात्रा आपको लेना है 45 से 50 किलोग्राम प्रति एकड़ के हिसाब से। जो मैंने यहाँ पर मात्रा हर वीडियो में बताते हैं प्रति एकड़ के हिसाब से ही बताते हैं। तो 45 से 50 केजी प्रति एकड़ के हिसाब से आपको लेनी है, यानी कि एक बोरी एक बैग आपको प्रति एकड़ के हिसाब से आप लेने हैं। दूसरी चीज़ किसान भाई, यहाँ पर आपको डालना है SSP, single super phosphate. Single super phosphate खाद जो आप किसी अच्छी कंपनी का जो आपको भरोसेमंद दुकान है उस पर आपको लेंगे, अच्छी कंपनी के लेंगे तो सिंगल सुपर फास्फेट जैसे मार्केट में तो एक ही कलर रंग की आ रही हैं, तो इस समय मार्केट में जो मिलावटी का भी बहुत तेज़ी से चल रहा है कि खाद में मिलावट की जा रही है, मैंने सुना है, कई बार खाद में देखा भी है। तो ऐसी दुकान से लें जहां पर आपको विश्वास है कि खाद अच्छी मिलती है, अच्छी देते हैं। तो आपको यहाँ पर एसएसपी सिंगल सुपर फास्फेट खाद जो है वो भी आपको किसान भाइयों 50 केजी के आसपास ही लेना है प्रति एकड़ के हिसाब से। अब एसएसपी यहाँ पर किसान भाइयों के लेना है, एसएसपी में किसान भाइयों क्या होता है, इसमें कैल्शियम भी पाया जाता है, फास्फोर कैल्शियम भी पाया जाता है और पोटास भी पाया जाता है और सल्फ़र की मात्रा किसान भाइयों पाई जाती है, जिससे किसान भाइयों जो हमारी यहाँ पर जो क्षमता है DAP की है, अगर एसएसपी डाल रहे हैं तो DAP अगर वहाँ पर 50 परसेंट काम कर रही है तो वहाँ पर उससे ज़्यादा काम करेगी, उसकी क्षमता एक तरीके से बढ़ जाती है। तो गेहूँ की फसल के लिए यहाँ पर चार से पाँच तत्व यहाँ पर आपको यहाँ पर मिल जाएंगे। एक तो फास्फोरस मिल जाएगा, दूसरी चीज़ किसान भाइयों कैल्शियम, आपको पोटास हो गया, सल्फ़र हो गया और साथ में आपको किसान भाइयों लेना है यहाँ पर नाइट्रोजन यानी कि यूरिया। यूरिया किसान भाइयों आप चाहे तो गेहूं बुआई के पहले भी डाल सकते हैं या गेहूं बुआई करने जा रहे हैं। किसान भाइयों होता क्या है, जब आप गेहूं की बुआई कर रहे होते हैं, अगर धान की फसल उस खेत में लगी हुई थी और उसमें आपने कंबाइन मशीन से कराया था या हंसिए की सहायता से कराया है, लेकिन थोड़ा ऊपर थोड़ा सा काट दिया है, तो उसमें पराली जो डंठल होते हैं बहुत रह जाते हैं। अगर यूरिया का प्रयोग किसान भाइयों कर लेते हैं तो वहाँ पर एक तरीके से जो खाद बन जाती है और उसकी उर्वरा शक्ति बढ़ जाती है। तो यूरिया किसान भाइयों यहाँ पर आपको लगभग मान चलिए 20 से 25 या 30 केजी प्रति एकड़ के हिसाब से यूरिया भी आपको किसान भाइयों ले लेना है। होता क्या है कि कभी-कभी क्या होता है कि खेत में नाइट्रोजन की कमी हो जाती है। वैसे तो सबसे ज़्यादा जो खाद डाली जाती है सभी फसलों में यूरिया का अहम रोल होता है। नाइट्रोजन से क्या होता है, फसल की बढ़वार होती है, विकास अच्छी प्रकार से होता है और खेत में हरियाली देखने को मिलती है। तो इसलिए यूरिया नाइट्रोजन अगर पहले से आप डाल देते हैं तो वहाँ पर खेत में किसी प्रकार की जो फसल में पत्तियाँ हैं पीली हो जाती हैं, फसल हमारी अच्छी प्रकार से ग्रोथ नहीं कर होती है और फसल में जो हल्का सिकुड़ापन है और खेत हरियाली मतलब देखने को नहीं मिलती है। अगर यूरिया नाइट्रोजन आप पहले डाल देते हैं तो अच्छी प्रकार से वहाँ पर उसकी उर्वरा शक्ति और बढ़ जाती है। आप गेहूं की जब जुताई कर रहे होते हैं, मतलब पहली बार जुताई कर रहे होते हैं धान कटाई के बाद, तब भी आप यूरिया डाल सकते हैं। चाहे तो आप वहाँ पर जो आप गेहूं की बुआई कर रहे होते हैं उस समय भी आप यूरिया का इस्तेमाल कर सकते हैं। और रही बात किसान भाइयों लास्ट प्रोडक्ट की, हमारी पोटास की, चाहे आप अगर वहाँ पर आलू की फसल लगाए हैं या कोई अन्य फसल की लगाए थे, इसके बाद गेहूं की बुआई आप करने जा रहे हैं, कोई भी धान की रोपाई किए थे, उसमें अगर धान की रोपाई के समय पोटास का इस्तेमाल नहीं किया था, अगर किया था तो आप अगर पराली वहाँ पर खेत में है, अगर जुताई कर रहे हैं तो आप पोटास की मात्रा थोड़ी कम भी डालेंगे तब भी किसान भाइयों आपको वहाँ पर कमी महसूस नहीं हो पाएगी। अगर पराली नहीं है, वहाँ पर बेच दिया है या जला दिया है, जो भी किया है, तो अगर वहाँ पर पोटास की कमी हो जाती है, इसके लिए आपको 20 से 25 केजी प्रति एकड़ के हिसाब से पोटास की भी पूर्ति कर लेनी चाहिए। अगर पराली खेत में बहुत ज़्यादा है तो आपको 10 से 15 केजी प्रति एकड़ के हिसाब से पोटास लेना है। अगर वैसे पोटास की मात्रा थोड़ा बढ़ा लेना है। अगर ये सारे तत्व तो हमारी गेहूँ की फसल जो आप बुआई करने जा रहे हैं, अगर मात्रा ले लेते हैं, मैंने एक बार फिर बता रहा हूँ कि आपको DAP 45 से 50 केजी प्रति एकड़ के हिसाब से लेना है और जो एसएसपी है, सिंगल सुपर फास्फेट खाद, वो आपको लगभग भी 45 से 50 केजी के हिसाब से लेना है। इसमें कैल्शियम और जो पोटास है, सल्फ़र है, इसकी मात्रा पाई जाती है। DAP में फास्फोरस की मात्रा ज़्यादा पाई जाती है और फास्फोरस से ही किसान भाइयों जो जड़ों का विकास है अच्छी प्रकार से होता है। और अगर ये तत्व सब पूरे अपने खेत में डाल देते हैं तो गेहूँ की फसल जो है अच्छी प्रकार से ट्रेलिंग होगी। मतलब एक पौधे में इतना ज़्यादा ट्रेलिंग होगी कि आप पड़ोसी देख के आपको खेत देखकर चौंक जाएँगे कि फला किसान ने इसमें क्या डाल दिया है। इतना ज़्यादा मतलब विकास होगा, ट्रेलिंग होगी, शाखाएँ निकलेंगी। अगर हमारी गेहूँ की फसल में खौफ ज़्यादा है, उसमें शाखाएँ ज़्यादा हैं, ब्रांचेज ज़्यादा हैं, तभी किसान भाइयों फल फूल और फलियाँ ज़्यादा आएँगी, पैदावार भी ज़्यादा मिलेगी और किसान भाइयों लास्ट में आपको वहाँ पर सबसे ज़्यादा पैदावार देखने को मिलेगी। तो इस प्रकार से किसान भाइयों गेहूँ की फसल से अच्छी पैदावार ले पाएँगे। अगर किसी प्रकार की समस्या आ रही है तो नीचे कमेंट भी कर सकते हैं, लेकिन उससे पहले जो भी किसान भाई चैनल पर नए हैं प्लीज़ यार चैनल को सब्सक्राइब कर लो और वीडियो पसंद आने पर लाइक कीजिए, अन्य किसानों को भी शेयर कर सकते हैं। तो मिलेंगे अगली वीडियो में नए टॉपिक के साथ, तब तक के लिए नमस्कार।